भारत की शरण में आना चाहता है पाकिस्तान जिहां टेक्स्टाइल एसोसियेशन ने सरकार से लगाई गुहा कोटन शेत्रों में विनाशकारी मौनसुन की बारिश के साथ पाकिस्तान टेक्स्टाइल एक्सपोर्ट एसोसियेशन ने बढ़ते निर्यात आदेशों को पूरा करने के लिए वागा के माध्यम से भारत से कपास के आयात की अनुमती देने के लिए संखीय सरकार से संपग किय डोन की एक रिपोर्ट के मताबिक निर्यातकों का कहना है कि शुरुआती अनुमान बताते हैं कि कपास की खड़ी फसल का 25 फीसदी हिस्सा खराब हो गया है और देश में कच्चे माल की कमी की अशंका है अलगलग सिंद और पंजाब में कपास की फसल से बाड़ के नुकसान करने की सुविधा परदान करेगी राश्चे खाद्य सुरक्षा और अनुसंदान मंत्राले में हितधार को के साथ प्रामर्श करने और कपास फसलों की उपज और शेत्र में व्रिद्धी के परस्तावों की समिक्षा करने के लिए एक बैठक के दुरान निर्नेलिया गया है वहीं पाकिस्तान टेक्स्टेल एक्सपोर्ट एसोसियेशन के मुखे सरक्षर खुरम मुखतार ने बुद्वार को डौन को बताया हमने अपनी एक मांग के मद्दे नजर गोर करने के लिए वित मंतरी मिफ्तहा इसमाईल से संपग किया है उन्होंने कहा है कि कपास की मांग का वास्तवी काकलन 15 सितंबर के बाद किया जाएगा हमें भारत से धाई मिलियन गांठ आयात करने के आवशक्ता हो सकती है उन्होंने कहा कि कम रसत लागत के साथ या एक मातर विवार्य विकल्प परतीत होता है मुखतार ने कहा है कि मंतरी ने उन्हें आश्वासन दिया है कि वे गटबंदन सहयोगियों और अन्या हित्धार को के साथ इस मुद्दे को उठाएंगे पिछले हफते विद मंतरी मिफ्ता इस्तमाइल ने कहा कि उन्होंने वेक्तिगत रूप से भारत से सब्जियों के आयात के अनुमती देने के विचार का समर्थन किया था और अंतर आएगा. Bureau Report Market Times TV